सोल अक्टूबर को नीट 2020 के परिणाम घोशित हुए हैं जिसमें शहर के पार्थ इंसिट्यूट की छात्रा हेत्वी अलीवाला ने 720 में 685 अंख प्राप्त कर वरुद्रा में चौथा इस्थान हासल कर पार्थ इंसिट्यूट का गौरव बढ़ाया है मेडिकल में प्रवेश्ट के लिए राष्टेस्तर पर नीट की परिक्षा लिजाती है कल ही नीट 2020 के परिणाम घोशित किये गए हैं जिसमें पार्थ इंसिट्यूट की छात्रा हेत्वी अलीवाला ने 720 में 685 अंख प्राप्त कर और इंडिया में 476 वा स्थान हासल किया है वहीं छात्र शेट विदांत ने 671 और पार्थ इंसिट्यूट की छात्रा इशा ने 600 अंख हासल कर पार्थ इंसिट्यूट का गौर्व बढ़ाया है इस मौके पर पार्थ इंसिट्यूट के संचालक जगदीश निमावत सर ने छात्रों को शुबकामनाई दी नीट 2020 का जो रिजल्ट आया उसमें पार्थ इंसिट्यूट का जो टॉप स्कोर है वो है अलिवाला हैत्वी इसका स्कोर था 685 ओल इंडिया रेंग है उसका 476 और सी स्टूर्ड फूर्थ इन वड़ोदरा सिटी इसके अलावा पार्थ इंसिट्यूट के टोटल 12 स्टूट था थेंडिया फ्रेंड वाले जो टोटल 32 स्टूट से और फॉर हंडे से ज्यादा स्कोर करने वाले टोट्ल 75 स्टूट है यह सारे स्टूडन की वजह से नीट पॉस्पोन होने से अपक्णा प्रिक्रसान त 12 जाफा करके यह अतना अच्छा स्पोर किया और इस स्पोर के साथ वो अपना डॉक्टर बनने का जो एक मेडिकल फर्टेनिटी बनने का जो एक उसका स्वपना है उस सपना को कम्प्रिट करने जा रहे तो हम पार्थ इंस्टिट के पूरे स्टाप की और से मैं सभी को बहुत- बहुत-बेस्ट विश्जिस देता हूं इस नीट 2020 की एक्जाम में 600 आफ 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 और 720 का स्कोर है और मेरा रेंक 9361 है जो कि पूरा पूरा श्रे में अपने मुमी पापा और पार्थ इंस्टिट को देना चाहती हूं लोग डाउन एक तरह से देखा जाए तो अच्छा ही हमें टाइम मिल गया है नीट की प्रिप्रेशन का क्योंकि उसमें जो हमारे कुछ वीक पॉइंट्स थे या हमने जो कुछ डिफिकल्स पॉइंट लग रहे थे उस पे ज्यादा फोकस करने को मिला नहीं लॉकडाउन में पढ़ना इतना अच्छा नहीं लग मेरपे स्टार्टिंग में पढ़ना तो मतलब कोई टाइब का कोई शुडियूल नहीं था और पढ़ने से स्यादा तो ब्रेक्स होते थे तो लॉकडाउन मतलब ठीक है पढ़ा था ऐसा ने कि टाइम बेस्ट किया है बट लॉकडाउन में एक्चुली थोड़ा लोग डिप बरोडा में शायद फोर्थ रांग मेरी ओल इंडिया रेंग वन वन जिरो वन आई है और मेरे मार्क से सेटिस्फाइड हो और खुश भी हूँ मेरी फैमिली भी खुश है और मेरे सब परिवार में सब खुश है मैं अभी MBBS करूंगा मेरी महलाचा सराजी एरवल में से MBBS करने की इच्छा है और उसके बाद मैं MS बनूंगा काडियोलोजिस बनने की मेरी इच्छा है